जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। आज का यह सत्य घटना पहले की जो भगवान दत्तात्रेय से संबंधित सत्य घटना का एक वीडियो है, उसका ही एक यह अंश है। हम सभी ने उस घटना में यह जाना कि कैसे एक साधक भगवान दत्त की कृपा से अपने घर में उपस्थित नकारात्मक शक्ति को हटाने में सक्षम हुए थे और उनसे आ, उनकी कृपा से उनके घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हुई थी। उसका ही एक यह भाग है कि जिस समय में जब उन्होंने भगवान दत्त के वज्र कवच का पाठ आरंभ किया था तो आरंभ करने के कुछ ही दिनों के बाद, कुछ दिन का अर्थ है जिसमें उन्होंने बताया कि लगभग दूसरे तीसरे दिन से ही उनके स्वप्न में एक बच्चा सफ़ेद वस्त्र पहने हुए सदैव दिखता था। और चूँकि ये पहले से वीडियो सुने हुए थे और हम लोगों ने इस चीज़ का आकलन किया है और ब्राह्मण परिवार से थे कि जैसे जिनके घर में तंत्र मंत्र की समस्या होती है या कुल में ब्रह्म की उपस्थिति होती है, बच्चे छोटे मृत्यु को प्राप्त हुए रहते हैं किसी कारण से, तो ये बाल ब्रह्म आदि होते हैं। तो इनके मन में यह संशय सदैव से था कि लग रहा है कि वज्र कवच के पाठ के कारण से ये शक्ति मुझे बार बार दिखाई देती है। अब दूसरा विषय यहाँ पर यह उठ रहा था कि कुछ समय जब बीता, सप्ताह दस दिन हुआ, तब वह बच्चा जो है स्वप्न में सदैव एक बात बोला करता था इनसे, अब इनकी बहू को लेकर के, जिनके ऊपर यह परेशानी थी, जिनके ऊपर में ब्रह्म का आवेश आता था, जिनके ऊपर अभिचार क्रिया की गई थी, जो कि गर्भवती नहीं हो पा रही थी, कम से कम पाँच छः साल तक हो चु उनकी विवाह के हो चुके थे और अन्य भी समस्याएँ थी। उनके शरीर के ऊपर जब आवेश आता तो वो गाली गलौज करती हैं और बहुत सारे ऐसे कार्य करती हैं जो कि काफ़ी दिक्कत देने वाला था। तो वह बच्चा जब अब दस सात दस दिन हुआ, उसके बाद जब वो दिखने लगा, तब वह बोला करता था कि दिखाता था स्वप्न में जैसे कि उस जो उनकी वह बहू हैं, उनके सर के ऊपर से किसी चीज़ को उतार करके घर के मुख्य द्वार पे रख रहे हैं। ऐसा वो लगभग स्वप्न में देखते थे। तो इन्हें अब यह इस चीज़ का भय होने लगा कि लग रहा है कि जो अभिचार क्रिया की जा रही है, ये चौखट से संबंधित कोई विषय है, यह भी दिख रहा है, यह भी चीज़ दिखाया जा रहा है। लेकिन उन्होंने कुछ समय के बाद इस चीज़ को समझा कि जब जब वो स्वप्न में देखते हैं, जब जब वह यह देखते हैं कि इनकी बहू की समस्या बहुत अधिक बढ़ रही है, जब वो उत्पात बहुत अधिक मचा रही है, जब वह गाली गलौज बहुत अधिक करती है और इस चीज़ को सदैव जब बोलना शुरू कर देती है कि तुम जो कुछ भी कर लो मुझे ठीक नहीं कर पाओगे, तो उसी रात जो है उन्हें यह स्वप्न आता है और वह देखते हैं कि कोई बालक जो है उनके सर से कुछ उतार करके रख रहा है। अब इसे दो तरीके से ले सकते थे, क्योंकि अभिचार ग्रसित थे तो मन में नब्बे प्रतिशत यही शंका होती थी कि कहीं ना कहीं यह अभिचार का कोई विषय है, जब कोई अभिचार किया जाता है तो उसकी परेशानी बढ़ती है, वही चीज़ अब हमें स्वप्न में दिख रहा है।
लेकिन जब जब वो उतारा स्वप्न में देखा करते थे, इनकी बहुत शांत हो जाया करती थी। वो लगभग जो है नॉर्मल रहती थी फिर अगले दो तीन चार दिन तक ऐसा रहता था। और चूँकि कवच की साधना कंटिन्यू चल रही थी। ऐसे ही एक अगला स्वप्न इनको आया जब उसी बच्चे को ये अपनी गौ के पास देखी जिसका तबीयत ज़्यादा खराब था। इवन गाँव में गायों को एक रोग रोग होता है जिसे थनैला कहा जाता है। उसमें गाय के थने जो है काफ़ी सूज जाती हैं, स्वेलिंग हो जाती है और दूध नहीं देती हैं और भी परेशानियां होती हैं। तो उसका दवा वो दे रहे थे, उससे गाय को रिलीफ हो नहीं रहा था। तो स्वप्न में इन्होंने देखा कि एक धुनी जो है वही बालक गाय के नथुने के पास कर रहा है। गाय जब बीमार होती है तो उसको धुआं दिया जाता है, अजवाइन जलाया जाता है, उसके शरीर में गर्मी आती है, ज़रूरी होता है। तो ऐसा धुना कुछ अन्य प्रकार का वो देते हुए देखे स्वप्न में, और अगले दिन वो गाय जो थी वो ठीक हो गई थी, मतलब अस्सी प्रतिशत वो गाय ठीक हो गई थी, दवा तो चल ही रहा था, तो ये प्रभाव दिया। तो अब उनको ये दो तीन घटनाएं जब स्वप्न में हुई तो इन्हें समझ में आया कि वो शक्ति जो है कोई नकारात्मक ऊर्जा ना होकर के कोई सकारात्मक ऊर्जा है। और जो अंतिम घटना है दीपदान के दिन, यानी साल भर के बाद जब उन्होंने दीपदान किया है, हालांकि सारी चीज़ें जो थी पिछले वाले वीडियो को आप सुनिएगा तो पूरे विस्तार से समझ पाएगा, उसमें हमने क्रमगत करके के घटनाएं बता दी हैं। अब जो छोटी छोटी घटनाएं रही हैं पूरे साल भर में, जो उन्होंने चूँकि बहुत अधिक मात्रा में वो कवच का जाप किए हैं, और उसी कवच में आता है स्मृतगामिता, उसको भगवान ने सिद्ध किया है यहाँ कि ये जब जो है दीपदान किया इस वर्ष, तो इन्हें स्वप्न में यह जो दर्शन हुआ था और स्वप्न में जो आदेश इन्हें प्राप्त हुआ था कि तुमने हम हमारी मिठाई जो है फेंक दी, हमारा प्रसाद जो है फेंक दिया, वो प्रसाद हमें चाहिए। यह जो एक भाव था स्वप्न में इन्हें सुनने को मिला, जिससे कि ये पूरे समझ पाएँ। पूरा पुराना वीडियो देखिए सुनिएगा तो उसमें आपको सारा समझ में आ जाएगा, उसका लिंक भी दे देंगे। तो उसमें जो ये स्वरूप देख रहे थे वो तीन से चार स्वरूप में इनको देखे, उसमें से एक स्वरूप इसी बालक का था। तो इन्हें तब समझ में आया कि जो हम कवच में पाठ करते हैं कि भगवान दत्त स्मृत गामी हैं, स्मरण मात्र से आ जाते हैं, चाहे आप कैसे भी स्मरण करें, तो ये तो पहले दूसरे दिन से ही साथ आना शुरू हो गए थे। ये तो साथ रह के हमारे प्रारब्ध को काट रहे थे, उसे परेशानी हो रही थी, लेकिन वह बार बार उस स्वरूप में दर्शन होता, क्योंकि ये बड़े सही भक्त थे जो यह कवच का पाठ कर रहे थे, शुद्ध सात्विक आचार विचार व्यवहार वाले और बहुत समर्पित साधक थे, तो इन्हें दर्शन हो रहे थे। लेकिन आदमी भयभीत रहता है तो भ्रम की स्थिति जरूरत से अधिक बनती है। ये तो साल भर के बाद इन्हें समझ में आया जब चीज़ें स्पष्ट हुई तो कि भगवत कृपा तो पहले से हो चुकी थी, वो सहयोग कर रहे थे। अब देखिए बोलने वाले तो ये बोलेंगे कि जब भगवान ही आ रहे थे तो एक ही बार में क्यों नहीं ठीक कर दिए। देखिए प्रारब्ध को कैसे कटवाए हैं, इनको साहस दिए हैं, धीरे धीरे करके चीज़ें जो हैं ठीक हुई हैं। तो यह होता है, ये घटना जो है इससे आप सभी सीख सकते हैं। आप कभी यह ना सोचें कि हम कवच का पाठ कर रहे हैं, ये कर रहे हैं तो हमें पूरा लाभ क्यों नहीं हो रहा है। आप देखिएगा आप और हम जो है, हमारी उतनी बुद्धि नहीं है कि हम इन विषयों को समझ पाएँ। ये तो एक समय के पश्चात समझ में आता है कि अच्छा उस समय भगवान ने इस प्रकार से हमारी सहायता की थी। वो तत्व, वो शक्तियाँ आप जिनके प्रति समर्पित होकर उनका आवाहन करते हैं, वो ज़रूर आती हैं। और जो हमारे बुरे प्रारब्ध होते हैं, उसके अनुरूप वह साथ रह करके, हमारा साथ दे करके उसे कटवाने का प्रयास करती हैं। ये है सच्ची भक्ति और ये है भगवान की कृपा। आशा करते हैं कि आज के इस अनुभव से आप सभी लाभ लेंगे और अपने भक्ति में जिनके भी जिस स्वरूप के प्रति भी आप समर्पण होंगे, उनमें समर्पण की वृद्धि और होगी। इस घटना के जो लोग साक्षी रहे हैं, वो वो सभी एक तरीके से कहा जाता है। आज के समय में भी हम कह सकते हैं कि जिन लोगों को, जिनके परिवार में यह घटना घटित हुई है, जो लोग इसके साक्षी बने हैं, पूर्ण रूप से समर्पित हो चुके हैं, जबकि पहले वो कोई पूजन पाठ संध्या आदि नहीं करते थे। आप भी बने, आप भी आगे बढ़ें, साथ बने रहें। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।